क्या कहा?
गुस्सा आ गया था।
तो गाइस जैसे कि आपने अभी वीडियो के स्टार्टिंग पे स्लो फास्ट मोशन वाला इन बच्चों का वीडियो देखा, इस तरह का हाइपर स्लो मोशन वाला वीडियो काफी ज्यादा इंस्टाग्राम के ऊपर ट्रेंड कर रहा है एंड इनके ऊपर मिलियंस में लाइक्स एंड व्यूज आ रहे हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप इन बच्चों के जैसा स्लो फास्ट मोशन वाला वीडियो एकदम स्मूथली कैसे बना सकते हो। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में पूरा डिटेल में आपको सिखाने वाला हूँ। तो अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाले नोटिफिकेशन को ऑल पे क्लिक कर लेना। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपको सबसे पहले इस तरह का स्लो एंड फास्ट मोशन वाला वीडियोस बनाने के लिए आपको एक वीडियो शूट कर लेना है। आप लोग यहाँ पे स्क्रीन पर देख सकते हो मैंने ये वीडियो यहाँ पे सिंपल से शूट कर लिया है। एंड दोस्तों शूट करने के बाद आपको VN application को डाउनलोड कर लेना है। सो फ्रेंड्स आप में से कुछ लोग अब बोलेंगे कि भाई इसके अंदर तो स्मूथली एकदम Slow motion नहीं आता है, बट दोस्तों आज मैं आपको कुछ ऐसा आपको ट्रिक बताने वाला हूं जिससे इसके अंदर आपको एकदम स्मूथली Slow motion आने वाला है। तो चलिए दोस्तों चलते हैं हम अपने मोबाइल फोन के होम स्क्रीन के ऊपर, because वहीं पे मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सिखाने वाला हूं। तो चलिए चलते हैं।
दोस्तों आप लोग देख सकते हो आप मेरे मोबाइल फ़ोन के होम स्क्रीन के ऊपर आ चुके हो। तो सबसे पहले दोस्तों आपको VN application को ओपन कर लेना है। ओपन कर देने के बाद कुछ इस तरह से आपके सामने इसका डैशबोर्ड आने वाला है। तो नीचे आपको प्लस वाले बटन के ऊपर क्लिक कर देना है एंड आपको न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। एंड यहाँ से आपको उस वीडियो को सिलेक्ट कर लेना है जिस वीडियो को आप एडिट करना चाहते हो, जो आपने अभी रिसेंटली शूट किया था। तो चलिए दोस्तों मैं इस वीडियो को यहाँ पे इंपोर्ट कर लेता हूँ। तो मेरा वीडियो यहाँ पे ट्रैक के ऊपर आ चुका है। तो सबसे पहले आपको वीडियो के एंड में चले जाना है एंड आपको यहाँ पे एक वाटरमार्क मिलने वाला है, तो आपको इसे डिलीट कर देना है। सो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको वीडियो प्ले करके दिखा देता हूँ, बट उससे पहले मैं अपनी वीडियो का जो वॉइस है उसे ऑफ कर लेता हूँ। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे मैंने इसका वॉइस को ऑफ कर दिया है एंड चलिए मैं आपको इसे प्ले करके दिखा देता हूँ। सो आप लोगों ने देखा मेरा एकदम सिंपल वीडियो है, ना तो कोई इसमें एडिटिंग हुई हुई है और ना ही इसमें कोई Slow motion हुआ है। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम यहाँ पे Slow motion इसमें डाल देते हैं एंड इसमें आपको बताऊंगा कैसे आपको इसमें फास्ट भी करना है, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मैं ऐसे आना स्टार्ट हो रहा हूँ, तो यहाँ पे मुझे एक Slow motion चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे आपको एक कैंची का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। एंड दोस्तों जहाँ तक आपको Slow motion चाहिए वहाँ तक आपको कट लगा देना है। तो चलिए दोस्तों मैं देख लेता हूँ, तो मुझे यहाँ तक इसमें Slow motion चाहिए, तो यहाँ पर मैं एक कट लगा देता हूँ। तो चलिए कैची के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करते हैं। एंड दोस्तों जो आपने यहाँ पे क्लिप में कट लगाया है उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ से आपको स्पीड का एक ऑप्शन मिलेगा, तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। और दोस्तों यहाँ पे आपको इसमें सेटिंग्स कुछ भी नहीं छेड़नी है, ठीक है। कुछ लोग क्या करते हैं कि इसमें ही अपना Slow motion को डालते हैं, यही सबसे बड़ी गलती करते हैं जिससे उनमें लैग होता है उनका Slow motion.
तो यहाँ पे आपको इसके बराबर में रेगुलर का ऑप्शन दिखता है, तो इसमें आपको 0.5 यहाँ पे कर देना है, ठीक है। Then यहाँ से आपको राइट के ऊपर क्लिक कर देना है। सो दोस्तों अब आप लोग यहाँ पे अपना Slow motion देख सकते हो, एकदम यहाँ पे बिल्कुल भी लैग नहीं होगा, एकदम स्मूथली आपका Slow motion चलने वाला है। तो चलिए देखते हैं। तो आप लोगों ने देखा कितना स्मूथली मेरा यहाँ पे Slow motion चला। तो आपको भी अपनी वीडियोस में ऐसे ही Slow motion डालना है। सो दोस्तों अब यहाँ पे आपको फास्ट कैसे करना है, आपको एक और कट लगा देना है। एंड दोस्तों यहाँ से आपको यहाँ पे स्पीड के ऊपर क्लिक करके रेगुलर के ऊपर क्लिक कर देना है और यहाँ से आपको 0.5 बढ़ा देना है आपको, ठीक है। यहाँ पे इतना बढ़ा देना है, 4 के समथिंग आपको राइट के ऊपर क्लिक कर देना है। एंड यहाँ से फिर आपको अपनी वीडियो के अंदर Slow motion डालना है। तो दोस्तों आपको फिर से यहाँ पे कट लगा देना है एक। तो मैं स्प्लिट के ऊपर क्लिक करता हूँ एंड इस वाले लेयर के ऊपर क्लिक करके स्पीड के ऊपर क्लिक कर लेता हूँ। तो फिर से हम रेगुलर के ऊपर जाएंगे एंड अपने जो स्पीड है उसे 0.5 स्लो कर देंगे। Then आपको राइट के ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको अपनी वीडियो को प्ले करके देखना है वीडियो आपका कितना ज़्यादा अट्रैक्टिव बन चुका है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं। सो दोस्तों आप लोग देख सकते हो मैंने सिर्फ 5 सेकंड का वीडियो यहाँ पे बनाया था, आप लंबा वीडियोस बना सकते हो। सो दोस्तों मैंने आपको एग्जांपल देने के लिए ये समझाया था, ठीक है। सो दोस्तों आप में से कुछ लोग सोचते हैं कि भाई एकदम मैं हाइपर उनके जैसा ही बनाना चाहता हूँ। सो दोस्तों उसके लिए तो भाई आपको आईफोन लेना होगा, because वो आईफोन से एडिटिंग होती है। आपको एंड्रॉइड से मैंने एज it is बता दिया है, ऐसे ही आपको एडिट करना है, तो आप बहुत ही सिंपल तरीके से कर पाओगे। सो दोस्तों ये बहुत ही सिंपल मेथड है, इसका यूज़ करके आप काफ़ी अच्छा वीडियो अपना एडिट कर सकते हो। सो दोस्तों आपको अपने वीडियो को एडिटिंग करने के बाद ऊपर आपको कोने में एक्सपोर्ट का बटन दिखता है, तो इसके ऊपर क्लिक करके आप अपनी वीडियो को एक्सपोर्ट कर दीजिए, तो ये वीडियो आपका गैलरी के अंदर सेव हो जाएगा।
तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा एंड बाय बाय।